चोकिदार सोर है पर फंसे राउल गांदी नमस्कार मित्रों मेरा नाम है सिमर सराम और आपका स्वागत है दस हुगम पर आपने दस हुगम को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबई लेटेश न्यूज पाने के कोड की अवमानना के मामले में नोटीस जारी किया है अधालत 22 अपरेल को इस मामले की चुनवाई करेगी राउल को ये नोटीस उनके बयान सोखिदार सोर हैं पर जारी किया गया है सुप्रीम कोर्ट ने साप कर दिया हैं कि हम ये इस्प्रेश्ट करते हैं कि राउल गांदी ने इस अदल्द का नाम लेकर रापेल सौधी के बारे मेडिया वह जंता में जो कुछ कहा उसे गलत तरीके से पेस किया गया है मित्रों हम आपको बता दें कि राउल गांदी की खिलाप सुप्रीम कोर्ट में बाजपानियता मिनाक सी लेकिन यासी का दर्ज करक काहा कि गोर्तबल है कि राउल गांदी ने राफेल मामले में परदानमंदरी नरेंदर मोधी के लिए सौकीदार चोरें का बयान दिया था इतना ही नहीं राउल अक्सर अपने बयानों और बासनों में भी इसका अप्योग करते आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ड ने राफिल डिल जो जो फैसले पर पुन विशार यासिका को मंजूर किया जिसके बाद राउल ने टिपनी की कि अब सुप्रीम कोर्ड ने विमान लिया कि चोकिदार चोर हैं इसके बाद बाजबा ने नेता जो मिनाकसी लेकी हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ड पहुंची और राहूल गांदी के खिलाफ कोर्ट के अव मानना का आरोप लगाते हुए यासी का दैर की बता दे अदालत 22 अप्रेल को इस मामली की चुनवाई करेगी तब तक कोर्ट ने राहूल को जुआब देने का समय दिया है इस समद में राहूल गांदी पर कैंदरी मंद्री प्रका जावड़ी करने निचा नचादा उन्होंने कहा कि अब राहूल गांदी के पोल खोल चुकी है उन्होंने कहा कि गांदी ने परतानमंद्री मोदी के लिए जो जूर बोल दे थे उनके लिए राउल गांदी को मापी मांगनी चाहिए